Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो ओपन office Calc को लेकर के बना रहा हूं। ओपन ऑफिस में जो कैल्क सॉफ्टवेयर यूज होता है उसके बारे में हम बात करेंगे और यहाँ पे जानेंगे सबसे पहले Square root के बारे में। ठीक है, एक्सेल में आपने Square root का फॉर्मूला यूज किया होगा, लाइक यहाँ पे सेवन लिखा है मैंने, यहाँ पे एट लिखा है मैंने, यहाँ पे लिखा है मैंने सिक्सटीन। ठीक है, तो अभी हमें इन तीनों का Square root कैलकुलेट करना है। तो सेवन का Square root कैलकुलेट करना है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि एक्सेल में भी हम S Q R T formula use करते हैं Square root को कैलकुलेट करने के लिए। अब मैंने सेवन को सेलेक्ट किया और सेवन को जैसे ही सेलेक्ट किया तो यहां पर सेवन का सेल एड्रेस आ गया। सेल एड्रेस आने के बाद जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो इसका Square root आ जाएगा। अब फायदा यह है कि ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है तो हम इसको ड्रैग करवा सकते हैं इधर की तरफ, तो देखेंगे कि एट का भी Square root आ गया है और यहां पर सिक्सटीन का भी Square root आ गया है। सिक्सटीन का Square root फोर होता है जैसा कि आप जानते ही हैं। ठीक है, तो ये Square root निकालने का तरीका है। अगर आपको किसी और का भी Square root निकालना हो तो ऐसे ही निकाल सकते हैं। लाइक यहां पर मान लीजिए अगर मैं Square root कैलकुलेट करना चाहता हूं दो सौ छप्पन यानी 256 का Square root कैलकुलेट करना चाहता हूं और एंटर प्रेस करता हूं तो यहां पे 16 आता है, आपको पता ही है। तो ये हो गया Square root. अब हम बात कर लेते हैं स्क्वायर की। ठीक है, स्क्वायर को कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला हो सकता है, तो यहां पे इज इक्वल टू पावर लगाएंगे हम। पावर एक ऐसा फॉर्मूला है जिसकी मदद से हम स्क्वायर कैलकुलेट कर सकते हैं, Square root नहीं स्क्वायर कैलकुलेट कर सकते हैं। यहां पे कॉमा लगाते हैं, स्क्वायर का मतलब होता है टू। नीचे सिंटेक्स में आपने देखा, अब यहां पर जैसे ही मैं एंटर करता हूं तो यहां एरर आ जाता है। अब एरर आने, आने के पीछे क्या कारण है, देखिए एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने यहां पे यूज किया है कॉमा। चूंकि ये ओपन office कैल्क है तो इसके लिए हमें सेमीकोलन यूज करना होगा, ये बात ध्यान रखनी है। यहाँ पे सेमीकोलन और एंटर जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ 49 आया हुआ है, देख सकते हैं। और फिर अगर आपको 8 का भी देखना है तो यहाँ पे देखिए ये 8 का 64 हो गया स्क्वायर और 16 का 256 हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं कि बहुत ही आसानी के साथ आप Square root भी कैलकुलेट कर सकते हैं और स्क्वायर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो स्क्वायर को कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला है वो पावर है और Square root को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला जो है वो एस क्यू आर टी है। आई होप की बात समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.